हेलो फ्रेंड्स आम सभाशेक वेलकम तो माई चैनल विज्डम मास्टर दोस्तों सबसे पहले आप विज्डम मास्टर चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और ज्यादा ज्यादा शेयर करें फ्रेंड्स ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ें इस चैनल से और फ्रे वीडियो में मैंने अधिगम अच्हमता लर्निंग डिसेबल्टी से महतुपूर को लिया है जहां से हर साल सीटेट में कोश्चन पूछता है तो दोस्तों चलते हैं आज के पहले कोश्चन पर आज का हमारा पहला कोश्चन है लिखावट से संबंदित लिखने की योगिता में कमी किसका एक लच्चड है तो फ्रेंट्स यह डिस्ग्राफिया का लच्चड है फ्रेंट्स यह सब लर्निंग डिसेबल्टी के कोश्चन है अधियम अच्हमता के कोश्चन है डिसलेक्सिया डिसलेक्सिया डिस्ग्राफिया डिसकैलकुलिया डिसफैजिया डिसफ्रेक्सि यह सब आपको सब डिटेल में मिल जाएंगे आँपे फ्रेंड्स कोशन बहुत ही महत्वपूर है एक एक कोशन बहुत इंपोर्टेंट है आप लाश्ट तक बने रहिएगा नेक्स कोशन हमारा है सब दों में अच्छरों के करम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभो करना और अक्सच छुस इस्मलीत का हराश करना किसे संबंदित है तो यह डिसलेक्सिया से संबंदित है नेक्स कोशन हमारा है भाशा वा भोधन से संबंद विकार है तो friends, यह भाशा घात है Next question हमारा है शारिरिक रूप से अच्छम बच्चों को सामनेता है क्या होता है? तो यह dysgraphia होता है Next question हमारा है dyslexia मुख्य रूप से किसकी समस्या से संबंदित है? तो यह पढ़ने से संबंदित है Next question हमारा है dysthemia है friends, यह गंभीर तनाव की अवस्ता ही dysthemia कहलाती है Next पर चलेंगे Next question हमारा है गड़ित को समझने की आवशिक्ता है सारी friends, गड़ित को समझने की अशक्तता क्या कहलाती है? तो यह dyscalculia कहलाती है Next question हमारा है dysgraphia मुख्य रूप से किसकी समस्या से संबंदित है तो friends, यह लिखने से संबंदित है Next question हमारा है dyslexia किसे संबंदित है तो यह पठन विकार से संबंदित होता है dyslexia friends, जो dyslexia होता है यह पठन विकार से संबंदित है dysgraphia जो होता है वो लेखन संबंदी विकार से संबंदीत होता है डिसकैलकुलिया जो होता है वो गडिती एकोशल संबंदी विकार से संबंदीत होता है डिसफेजिया जो होता है वो वाक छमता संबंदी विकार से होता है और डिसप्रेक्सिया जो होता है वो लेखन वा चितरांकन संबन्धी विकार से होता है फ्रेंट्स ये बहुत ही महत्तोपूर है ये हर साल सिट्रेट में पूछता है तो आज की टाप 40 कोशन है और 40 कोशन ही बहुत ही इंपोर्टेंट है तो चलते हैं नेक्स कोशन पे नेक्स कोशन हमारा है निमना लेकित मैं से मौखिक रूप से सीखने की अशक्तता कौन सी है तो फ्रेंट्स ये अफेजिया है नेक्स पे चलेंगे नेक्स कोशन हमारा है मनुविग्यान शब्त का प्रियोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था तो फ्रेंट्स मनों विग्यान शब्द का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति रूडॉल्फ गायकल था 1590 में इन्होंने प्रयोग किया था नेक्स कोशन हमारा है समाजिक अंता क्रिया किसे कहते हैं समाजिक अंता क्रियाे कहला, जैसे यह सब समाजिक अंता क्रिया का अर्थ क्या है नेक्स पर चलेंगे, नेक्स कोशन हमारा है मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किस ने कहा तो friends मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान अरस्तु ने कहा तो question बहुत ही महत्तोपूड है next पिचलेंगे next question हमारा है 17 शताबदी में मनोविज्ञान को क्या कहा जाता था और ये किस ने कहा तो फ्रेंट्स 17 वी शर्थाबदी में मनोविज्ञान को मन या मस्तिस का विज्ञान कहा जाता था और ये पंपो नाजी ने कहा नग्स पर चलेंगे नग्स कोशन हमारा है फ्रेंट्स कोशन बहुत ही महत तो पोड है एकदम चुने हुए कोशन है सब नेक्स कोशन हमारा है अठावी मी शताब्दी में मनुविज्ञान को क्या कहा जाता था तो इसे चेतना का विज्ञान कहा जाता था यह विलियम जेम्स यह वूंट ने कहा नेक्स पे चलेंगे नेक्स कोशन हमारा है बीस्वी शताबदी में मनुविज्यान को क्या कहा जाता था बीस्वी शताबदी में मनुविज्यान को क्या कहा जाता है तो फ्रेंट्स ये वहवाहार का विज्यान ये वाटसन ने कहा फ्रेंट्स कोशन बहुत ही मौत्वपूर है एक एक कोशन बहुत ही मौतपूर है बिलकुल लास्ट तक आप लोग बने रहेगा नेस कोशन मना शिच्छा मनोविज्यान की पहली पुस्तक किस ने लिखी और कब लिखी तो फ्रेंड्स ये थांडाइग ने 1903 में लिखी थी फ्रेंड्स को जान लेते हैं थांडाइग के बारे में थांडाइग जो है वो शिच्छा मनोविज्यान के जनक है इन्होंने अपना प्रियोग बिल्ली पर किया था फ्रेंड्स इन्होंने इन्हें SR सिधान्त का जनक भी कहा जाता है संयोजन वाद कभी जनक कहा जाता है इनके कुछ मुख के सिद्धान जैसे शिच्छामनो विस्मिरित या अभ्यास का सिद्धान्त है व्यक्तितुक के तीन परकार इन्होंने बताए हैं बुद्धी के तीन परकार इन्होंने ही बताए है थांडाइक ने इन्होंने ही किशोरावस्ता का करमिक विकास का सिध्धान्त दिया और बुद्धी का बहुकारक सिध्धान्त इन्होंने ही दिया तर थांडाइक नहीं और इनका famous सिध्धान्त रूटी और प्रयास का सिध्धान्त इन्होंने ही दिया इन्होंने अधिगम के तीन प्रमुख नियम दिये ततपड़ता का नियम अभ्यास का नियम प्रभाव का नियम इनकी कुछ थांडाई की कुछ पुस्तकें फ्रेंड्स एजुकेशन शाइकोलोजी एनिमल इंटिलेजेंस जो बहुत ही फेमस हैं नेक्स पर चलेंगे नेस्स कोशन पर नेक्स कोशन हमारा है सिच्छा का अधिकार अधिनियम कब बना तो फ्रेंड्स ये अधिकार के लिए सदय सहायक अवयव नहीं है तो ये उच्छ चिंतन नहीं है नेक्स कोशन पर चलेंगे जब शरीर के एक पच्छ के अंका दिया गया प्रशिच्छ भविश में उप्योगी सीध्य हो तो वह कहलाता है एक पच्छी अंतरड कहलाता है फ्रेंट्स नेक्स पे चलेंगे नेक्स कोशन हमारा है जिस साच्छातकर के माध्यम से छात्र के घर तता वातावरण के संबंद में सुचनाय प्राप्त की जाती है वह निदानात्मक साच्छातकर कहलाता है नेक्स पे चलेंगे एक समों की बनावट का अध्यान करने में प्रियुक्त होती है समाज मीति विधी नेक्स हमारा है सफल साच्छातकर के लिए आवश्यक है तो यह आत्मियत्या का अस्थान आवश्यक है नेक्स पे चलेंगे नेक्स क्कोशन हमारा है प्रेरिकी समप्रदाय से संबंदित है तो यह मैंक दूगल इंके यह प्रेर की सम अधाशन प्रतियों को दिया था next पर चलेंगे next question हम आ रहा है किस मनोवज्यानिक संपरदाय ने बालक मनोविज्यान बुद्धी परिच्छड आदि मनोवज्यानिक उपविस्यों को सर्वपतम प्रस्टूत किया तो ये कार्यात्मवाद थे next पर चलेंगे नेक्स क३ोशन हो महारा है अंतर दर्शन पदती मनोविज्यान की किस संपरदाय से समद्धित है तो फ्रंस ये भी कर्यात मुवाद से है नेक्स पő-चलेंगे नेक्स कोशन हुमारा है किसे खेल प्रडाली का जन्मिदाता माना जाता है कोशन बहुत अचा फ्रेंड, बहुत ही महातुपूट, फ्रॉबिल को नेक्स पुचलेंगे, कछा में निरंतर चलने वाली अंताक रियाओं के अध्यान को कहा चाता है? तो समों गत्यात्मक्ता कहा जाता है, साच्छात्कर का संबंद है व्यक्ति से व्यक्ति का ये साच्छातकर का शंबंद होता है नेक्स कोशन हमारा है दमन के अस्थान पर पुरुषकार दोरा वेवार सुधारने की बात मनुविज्यान के किस संप्रदाय में कही गई तो ये वेवार वादी नेक्स पर चलेंगे नेक्स कोशन हमारा है ब्यवारवाद किसके परिछडों पर आधारित था तो ये इवान पाउला के परिछडों पर आधारित था नेक्स पर चलेंगे नेस कोशन मारा है सीखने वालों के लिए आवश्यक की वह क्या असमरा ढखे और क्या बुला दे ये गतन किसका है तो फ्रेंट से ये क्रो एंग क्रो का है नेक्स पे चलेंगे नेस कोशन हमारा है सिच्चा में पूर से अंश्की और पधती की संप्रदाय की देने तो ये गेस्टाल्ट की देने नेस कोशन हमारा है मनुविज्यान में महत्त है निरिच्छड का अंतरदर्शन का बही दर्शन का नेक्स पे चलेंगे नेस्ट कोशन हमारा है अधिगम के नियमों को परतिपादित किया थान डाइक ने किया था नेक्स पे चलेंगे नेस्ट कोशन हमारा है खेल गीतों वह उपहारों दोरा शिच्छा दी जाती है तो यह किंडर गार्टन पद्धि में दी जाती है नेक्स कोशन हमारा है मनोविशले शुरातमक प्रवडाल के जन्म दाता है तो यह सिगमन फ्राइड हैं फ्रेंड खेल विदी के भी जन्म दाता है नेक्स से कोशन हमारा है प्रयोजनवाद विदी की संपरदाय पर आधारीत है तो फ्रेंट्स यह प्रेयर की संपरदाय पर आधारीत है तो फ्रेंट्स यह थे आज के टाप 40 कोश्चन बहुत ही महत्वपूर एक एक कोश्चन बहुत महत्वपूर है फ्रेंट्स तो फ्रेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ टेक केर थैंक यू सो मच फ्रेंट्स